अज सुवे में समाजवादी पार्टी और दिल्ली में एक आम आदमी पार्टी है उनके अध्यक्सों की प्रेस्वारता कर रहा था अब तो समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस के हो या आम आदमी पार्टी के नेता है अब इनको जनता सुनना नहीं चाहती है तो अब ये प्रेश्वारता करके अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन कर रहे हैं क्या कह रहे हैं कभी-कभी होता क्या है जब व्यक्ति जेल में जाता है न उसकी बुद्धी भी पलड जाती है और ऐसे ही आमात्मी पार्टी के अध्यक्स दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजडिवाल की बुद्धी भी भरम में पड़ गई है और जेल क्या गए कि जेल में जाकर के उनको ये लगता है कि अब जेल के बाहर कभी नहीं आना है तो अब उनको मुख्यमंत्री पद का इतना लारच हो गया है कि वह अपनी बात को मुझ मेरे साथ जोड़ने का प्रियास कर रहे है ये जेल जाने का एक रियक्सन है लेकिन मैं एक बात कहना चाहता हूँ केजडिवाल जी ये जेल जाने का आप कान वहो दिल्ली वासियों के लिए तो बड़ा सुकद है क्योंकि आपने हाथ में जाड़ू तो लिया लेकिन आपने अन्ना हजारे जी के सपने को पानी फेरने का काम जरूर कर दिया अन्ना हजारे जी ने जिस कांग्रेस की भरष्टाचार के खिलाब आंदोलन किया था जिस अराजकता और जिस अविस्वास के खिलाब आंदोलन किया था उसी कांग्रेस को आपने गले का हार बना करके आज जो पाप कर रहे हैं अन्ना हजारे कभी आपको माप नहीं कर सकते कभी नहीं माप कर सकते है और दूसरा कार्य कि अना हजारे की आत्माज दुखित होती होगी कि मेरे आंदोलन की उपाच किस प्रकार की नकारत में ग्रास नीदी करते हैं और दिल्ली वासी इस बात के लिए परेशान है कि कम से कम अर्विंद केजडिवाज जेल के अंदर थे तो उनकी खासी बंती अब फिल बाहर आ गए अब दिल्ली वासी